हेलो दोस्तों, welcome to Accounts Masterji. अब आपके Term1 exam start होने के लिए ज़्यादा समय नहीं बाकी है। फिफ्टींथ ऑफ नवंबर से आपके माइनर सब्जेक्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं एंड फर्स्ट ऑफ दिसंबर से आपके मेजर सब्जेक्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। उम्मीद है आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। बहुत सारे बच्चों ने सिलेबस भी ओवर कर लिया है और अब वो रिवीजन पर आ गए हैं। लगभग एक महीना बाकी है आपके मेजर सब्जेक्ट के एग्ज़ाम के लिए। तो आप इन फेस्टिवल को तो सेलिब्रेट करें ही, पर साथ-साथ में अपनी पढ़ाई को भी प्रॉपर प्लान करें, मैनेज करें। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे OMR answersheet को लेकर। असल में बहुत सारे बच्चों ने यूट्यूब में और पर्सनली मुझे मैसेज किया था और एक क्वेश्चन पूछा था कि सर क्या ये बात सही है कि सीबीएसई इस बार MCQ के आंसर शीट में, that is OMR answersheet में आपको चार ऑप्शन की जगह एक पांचवा ऑप्शन भी देगा। ए बी सी डी के अलावा आपके पास पांचवा ऑप्शन भी होगा। तो सबसे पहली बात, इस पर आज का क्या स्टेटस है वो जान लेते हैं। बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि सीबीएसई ने ये बात स्कूल के हेड को कम्युनिकेट की है थ्रू ईमेल, पर अभी तक दोस्तों ये बात वेरीफाई नहीं हो पाई है। सुनने में ज़रूर आ रहा है कि सीबीएसई आपको OMR शीट में पांचवा ऑप्शन देगा, पर सीबीएसई ने इस मैटर पर कोई भी क्लैरिफिकेशन अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर इशू नहीं किया है। तो सबसे पहली बात तो ये। तो फिर बच्चे पूछेंगे तो सर फिर होगा क्या? तो हम फिलहाल वेट कर सकते हैं कि सीबीएसई इस मैटर पर एग्ज़ाम चालू होने से पहले कुछ क्लैरिफिकेशन इशू कर दे और कैसा OMR शीट होगा, एक स्पेसिमेन सैंपल OMR शीट भी अपने ऑफिशियल वेबसाइट में इशू कर दे। और अगर नहीं करती है तो फिफ्टींथ ऑफ नवंबर से तो आपके माइनर सब्जेक्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं और वो भी OMR बेस्ड ही होंगे, तो फिर हमको 15 नवंबर तक का वेट करना पड़ेगा कि ये बात सही है कि नहीं है। तो पहले मैंने आपको बता दिया कि फिलहाल सीबीएसई की वेबसाइट में ऐसी कोई भी बात ऑफिशियली नहीं की गई है, बट सपोज ये बात सही साबित होती है, जो उम्मीद है कि ऐसा हो सकता है क्योंकि आप लोग पहली बार MCQ दे रहे हैं, तो सीबीएसई को भी लगता है कि हो सकता है बच्चे पहले कुछ और आंसर को सर्कल कर दें और बाद में उन्हें कोई दूसरा आंसर करेक्ट लगे और वो उसको सर्कल करना चाहे, तो ऐसे में बच्चे फंस जाएँगे। तो इसलिए हो सकता है कि सीबीएसई आपको पांचवा ऑप्शन दे, तो वो पांचवा ऑप्शन कैसा होगा और कैसे वर्क कर सकता है ये मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। सपोज क्वेश्चन नंबर 1 में सबसे पहले बच्चे ने ए ऑप्शन को सर्कल कर दिया, याद रखें, आप सर्कल करते समय आपको काफ़ी डार्क सर्कल करना है और सर्कल के बाहर कुछ भी मार्किंग नहीं आनी चाहिए। ऐसे प्रॉपरली आपको सर्कल करना है। ठीक है, उसके बाद कुछ समय बाद बच्चे ने जब क्वेश्चन नंबर वन को फिर से देखा तो उसे फील हुआ कि नहीं, करेक्ट आंसर ए नहीं है बल्कि सी है। तो अब वो क्या करेगा, यहाँ पर सी को भी सर्कल कर देगा। ओके सर, बट सर अब तो हमारे दो सर्कल हो गए, तो इसमें से करेक्ट आंसर सीबीएसई किसको मानेगा? इसी बात के लिए हो सकता है CBSE cbse आपको यहाँ पर एक बॉक्स प्रोवाइड करे, एक स्क्वायर प्रोवाइड करे और वहाँ पर आपके हिसाब से जो करेक्ट सर्कल है, जो आपका करेक्ट आंसर है, वो आपको अपने हाथों से लिखना होगा। जैसे कि मैं लिखूंगा यहाँ पर सी। तो मुझे भी यहाँ पर एक डाउट है कि इसके बाद OMR sheet की चेकिंग कैसे होगी? क्या मैनुअली चेकिंग होगी? क्योंकि जो हम हाथों से लिखेंगे इसे तो I think OMR machine read नहीं कर पाएगी। तो हो सकता है अगर सीबीएसई ये पांचवा ऑप्शन आपको देती है तो फिर आपकी आंसर शीट को वो मैनुअली चेक करवाएगी। कोई बड़ी बात नहीं है, OMR answersheet जल्दी चेक हो सकती है, तो सीबीएसई ऐसा ऑप्शन आपको दे सकता है। एक ऑप्शन ये भी हो सकता था कि सीबीएसई आपको OMR sheet में ओनली पेंसिल से सर्कल करने के लिए बोले। इन that case अगर मुझे लगता कि मेरा ए सर्कल रॉन्ग है, मेरा ए सर्कल रॉन्ग है, तो मैं ए को रफ करके सी को सर्कल कर देता। जैसे कि सीपीटी में जो पहले सीए का एंट्रेंस एग्जाम होता था, तो जब मैंने सीपीटी का एंट्रेंस एग्जाम दिया था तब वहाँ पर ऐसा ही होता था, हम पेंसिल से सर्कल करते थे और अगर हमको लगता था कि हमने गलत सर्कल कर दिया तो हम उसको मिटाकर जो करेक्ट आंसर है उस पर सर्कल कर सकते थे। तो ये ऑप्शन भी था सीबीएसई के पास, वो ओनली पेंसिल अलाउ करती, then आप इरेजर लेके ये काम कर सकते थे। तो ये बातें थी। अगर पांचवा ऑप्शन होगा तो I think ऐसा होगा। तो वेट करते हैं सीबीएसई इस मैटर पर कुछ क्लैरिफिकेशन ले आए पहले से ही और सैंपल या स्पेसिमेन OMR sheet issue कर दे, जिससे कि आपको पहले से पता चल जाए कि कैसा आपको काम करना है। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, all the best preparation के लिए और एडवांस में हैप्पी दिवाली।